How to fix MTNL internet not working during call. तो दोस्तों, यदि आपका सिम में जो है इंटरनेट काम नहीं कर रहा है या फिर आपके मोबाइल में कॉल करते वक्त आपका इंटरनेट काम नहीं करता है, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम किसी के साथ बात करते हैं, बहुत लंबा बात कर लेते हैं और एट द सेम टाइम हम जो है अपना इंटरनेट भी चलाना चाहते हैं और उस वक्त जो है हमारा इंटरनेट काम नहीं करता है, तो उस सेटिंग्स को हम कैसे ठीक कर सकते हैं इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाना। मैं आपको यहाँ पे चार तरीका बताऊंगा, चार वेज बताऊंगा, चार सॉल्यूशन बताऊंगा जिसके मदद से आप इस प्रॉब्लम का हल निकाल सकते हैं और अपने मोबाइल में जो है आप आसान के साथ बात करते करते इंटरनेट चला सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो बेसिक सेटिंग्स जो होता है, आप एक बार अपने मोबाइल को जो है दोस्तों सेटिंग में चले जाइए, अपना मोबाइल के सेटिंग में। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है dual SIM and cellular network, या फिर सिम मैनेजमेंट शो करेगा आपको, या फिर मोबाइल नेटवर्क शो करेगा। ये तीन में एक शो करेगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। बेसिकली आपको सिम में जाना होता है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों देखिए, मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहला जो है आपको, सबसे पहला जो है आपको क्या करना है, यहाँ पे सिम के ऊपर क्लिक करना है, जिस सिम पे आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है। उसके बाद में एक्सेस पॉइंट नेम आपको जो शो कर रहा है या फिर एपीएन का नाम से शो होगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो भी इंटरनेट है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और एपीएन आपको सेटअप करना होगा यहाँ पे, ठीक है। एपीएन जैसे कि सबसे मेन मेन चीज़ जो है दोस्तों, यहाँ पे आपका एमसीसी जो होता है वो 405 होना चाहिए, M N C eight six five, authentication type not set, APN type में आपका डिफ़ॉल्ट एस यू पी एल और एक्स सी ए पी। अभी ए पी एन प्रोटोकॉल में I P V by I P V four by I P V six और यहाँ पे A P N roaming protocol पे भी आपका सेम ही होगा। और यहाँ पे बियरर सबसे इंपॉर्टेंट है बियरर, इसमें आपको वोल्टी ई सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, और बैक चले जाना है, बाकी सब आपका सेम रहेगा। आप एक काम कर सकते हैं, इसको डिलीट करके आप अलग से एक एपीएन, अलग से नया एपीएन भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। मैंने जो कहा वही सेट कीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए आपको बैक आना है, ये आपका हो गया पहला सॉल्यूशन। और यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे नेटवर्क, मोबाइल नेटवर्क पे चले जाते हो तो यहाँ पे आपको शो करेगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस आपको शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे मेरा मोबाइल में शो नहीं कर रहा है क्योंकि मेरा मोबाइल में कुछ सेटिंग्स अलग है। यदि आपको वहाँ पे शो कर रहा है तो नेटवर्क प्रेफरेंस में जाने के बाद में आपको two G, three G, four G, VoLTE सब, मतलब आपको ये ऑप्शन शो करेगा, या फिर जी, यहाँ पे आपको जी एम एस या फिर आपको यहाँ पे जी सी डी एम ए या फिर डब्ल्यू सी डी एम ए आपको ऐसा कुछ शो करेगा, ठीक है। तो यदि W C D M A आपका ऑप्शन आ रहा है तो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, उसी में आपका फोर जी जो है वो सपोर्ट करता है और वोल्टी सपोर्ट करता है। अभी आपको बैक आना है दोस्तों, ये दो सेटिंग करने के बाद में अभी फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, 90% तो आपका सॉल्व हो जाना चाहिए, बट स्टिल देन नहीं हो रहा है तो आपको अपने मोबाइल का सेटिंग और एडिशनल सेटिंग में चले जाना है और आपको बैकअप एंड रीसेट में जाके उसके बाद में रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग में जाके आपका मोबाइल का सिस्टम सेटिंग जो है उसे आपको रीसेट कर देना है, क्योंकि दोस्तों हमारे मोबाइल में ज़्यादा सेटिंग छेड़खानी होने की वजह से जो है ये प्रॉब्लम हमें आता है। तो रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक करके आप जो है अपना सिस्टम का जितना भी सेटिंग है, मोबाइल का सेटिंग सिर्फ, ठीक है, उसे आप रीसेट कर सकते हैं। ये करने के बाद में डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। और एक लास्ट सॉल्यूशन जो है दोस्तों, यदि ये करने के बाद में भी नहीं होता है तो कभी-कभी मोबाइल में टेक्निकल इशू की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ सकता है। वो केस में आप अपना सिम कंपनी का टोल फ्री नंबर में कॉल करके उन्हें अपना प्रॉब्लम को बता सकते हैं, वो आपको हल निकाल के दे देगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। Thanks for watching.